हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका स्टडी हैक चैनल पे। मैं आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी तैयारी में जोरों शोरों से लगे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपने क्लास को, जिसका नाम है Vocabulary ekdum basic se, जिसमें हम बात करते हैं vocab की एकदम बेसिक से यूजिंग पिक्चर टेक्निक। तो आखिर ये पिक्चर टेक्निक है क्या, तो अपने क्लास को शुरू करते हैं तो आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा। ठीक है, तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं अपने क्लास को और जानते हैं क्या कुछ खास रहने वाले हैं अपने क्लास में। तो उससे पहले हम लोग जान लेते हैं कि आज के क्लास में हम लोग क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे Antonyms और Synonyms की। ठीक है, तो कुछ वर्ड होंगे जिसके मैं आपको Antonyms बताऊंगा, कुछ Synonyms बताऊंगा, जिसको सॉल्व करने में हमें हार्डली लगने वाले हैं पाँच से आठ मिनट। ठीक है, फाइव टू एट मिनट इसमें लग जाएगा। उसके बाद हमारा वन वर्ड का सेशन होता है, जिसको सॉल्व करने में हमें पाँच मिनट तो लगने वाले हैं मिनिमम। उसके बाद हमारा इडियम एंड फ्रेजेस का सेशन है, जिसमें हमें लगेंगे पाँच मिनट। ठीक है, उसके बाद होता है एक पेंडोरा बॉक्स का सेशन, जिसमें मैं आपको exam रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ करवाता हूँ। ठीक है, तो इसमें हार्डली हमें लगने वाले हैं दो मिनट। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके exam के लिए। उसके बाद हम लोग लास्टली करते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन vocab के। ठीक है, जिसको सॉल्व करने के लिए आपको मिलता है सिर्फ और सिर्फ दस सेकेंड। ठीक है, तो ये आपके लिए एक चैलेंजिंग टास्क है कि आप उस दस सेकेंड में आंसर कर पाते हो या नहीं कर पाते हो। तो चलिए शुरू करते हैं अपने क्लास को और जानते हैं कि आज का पहला vocab कौन सा है। ठीक है, तो आज का जो पहला वर्ड है वो है इलोप। इलोप मतलब क्या होता है? भागना। ठीक है, जब आप भागते हो तो उसको क्या बोलते हैं? इलोप, एब्सकॉन्ड, एस्केप। ठीक है, आप किसी चीज से क्या करते हो? भागते हो, एस्केप करते हो, फ्ली करते हो, किसी के साथ भाग जाते हो या गायब हो जाते हो। जब भागते हो तो क्या हो जाते हो? गायब हो जाते हो। तो ये सब क्या है? इसके Synonyms है। एब्सकॉन्ड, एस्केप, फ्ली, डिसअपियर, ये सब इलोप के क्या है? Synonyms है। बात कर ले इलोप के पार्ट्स ऑफ स्पीच की, तो फटाक से कमेंट करो कि इलोप का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है। ठीक है, तो भागना, ये क्या दिखा रहा है? एक कार्य दिखा रहा है, तो ये क्या है? वर्ब है। इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है? वर्ब है। बात कर ले इसके Antonyms की, तो क्या हो जाएगा? कमिंग, अराइवल, ये क्या है? इसके Antonyms है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है इलूड। इलूड मतलब क्या होता है? बच निकलना। जब आप किसी चीज से एस्केप करते हो, भाग जाते हो, तो बच निकलते हो, इवेड कर देते हो, डॉज कर देते हो, तो ये सब क्या है? इसके Synonyms है। किसके? इलूड के। जैसा देख पा रहे होंगे कि ये क्या कर रहा है बंदा, बच के निकल रहा है रग्बी में। ठीक है, तो बात कर लेते हैं पार्ट्स ऑफ स्पीच की इलूड का। तो ये भी आप लोगों ने गेस कर लिया होगा, भागना, बचना, निकलना, तो ये सब क्या है? क्रिया है, तो ये क्या होगा? वर्ब होगा। ओके, बात कर ले इसके Antonyms की, तो आप कभी किसी का सामना करो, कन्फ्रंट करो, फेस करो, तो ये सब क्या है? इसके Antonyms है। किसके? तो इलूड के। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी पिक्चर देख के। तो हम लोग नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट वर्ड है इलूसिव। इलूसिव मतलब क्या होता है? मायावी, ठीक है, इनटेंजिबल है, कोई भी चीज क्या है? इनटेंजिबल, जिसको आप छू नहीं सकते हो, जिसको महसूस कर सकते हो, ठीक है, छू नहीं सकते हो, ठीक है, उसका कोई सॉलिड फॉर्म नहीं, तो क्या है? मायावी है, बैफलिंग है, ठीक है, स्लिपरी है, कोई चीज फिसल रहा है आपके दिमाग से, आप उस चीज को टैकल नहीं कर रहे हो, इलूसिव है। डिसेप्टिव है, जो धोखा देने वाला है। तो इलूसिव के जो सिनोनिम्स हो जाएंगे वो क्या हो जाएंगे? इंटेंजिबल, बैफलिंग, स्लिपरी, डिसेप्टिव, ये सब क्या है? इसके सिनोनिम्स है। बात कर ली इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की, तो फटाक से बताना, ठीक है, कैसा था? तो मायावी था। कैसा का आंसर दे रहा है तो ये क्या है? इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है? एडजेक्टिव है। ये क्या है? एडजेक्टिव है, ठीक है, देख पा रहे हो। टॉम एंड जेरी क्या है? एक मायावी कैरेक्टर है, ठीक है, इंटेंजिबल है, जिसको आप रियल लाइफ में सॉलिड लाइफ, सॉलिड फॉर्म में आप छू नहीं सकते हो, ठीक है, ये कार्टून कैरेक्टर जो बनाया हुआ है। तो इलूसिव कौन है? मायावी, ठीक है, इंटेंजिबल है। बात कर ले इसके Antonyms की, तो क्या क्या हो जाएगा? जो चीज स्टेबल हो, वास्तविक हो, ठीक है, ऑनेस्ट हो, ईमानदार हो, मतलब सामने आपको वो चीज दिखता हो, ठीक है, आपसे कोई धोखा नहीं कर रहा है, ठीक है, आपको कुछ ऐसा नहीं बता रहा है जो चीज आप छू नहीं सकते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है इमेंसिपेट। इमेंसिपेट मतलब क्या होता है? स्वतंत्र करना, किसी चीज को लिबरेट कर देना, रिलीज करना, फ्रीडम, आजादी, ये सब क्या है? इसके सिनोनिम्स है। तो इमेंसिपेट मतलब क्या है? स्वतंत्र करना। तो इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच फटाक से बता दो, ये बहुत ही इजी हो गया, फटाक से कमेंट करो। तो इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या होगा? ये क्या है? एक वर्ब है, ठीक है। जब आप जंजीर तोड़ते हो तो क्या हो जाते हो? स्वतंत्र हो जाते हो, मुक्त हो जाते हो, ठीक है। रिलीज, फ्रीडम, ये सब क्या है? इसके सिनोनिम्स है। बात कर ले इसके Antonyms की, तो क्या होगा? किसी को आप होल्ड कर लो, कैप्चर कर लो, डिटेन कर लो, ठीक है, आप उसको क्या करो, बंदी बना के रख लो, डिटेन कर लो, होल्ड कर लो। आगे मैं आपको बताऊंगा एक और इसके Antonyms क्या होंगे इमेंसिपेट के, नेक्स्ट वर्ड ही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है एम्बार्गो, मतलब क्या है? पाबंदी लगाना, ठीक है, आप उसकी स्वतंत्रता छीन रहे हो, ठीक है, उस पर क्या लगा रहे हो? पाबंदी लगा रहे हो, बैरियर लगा दे रहे हो, प्रोहिबिशन कर रहे हो, प्रिस्क्रिप्शन कर रहे हो, वेटो कर रहे हो, इम्पेडिमेंट कर रहे हो, तो ये सब क्या है? इसके सिनोनिम्स है। किसके? तो पाबंदी लगाना, ठीक। जैसे देखो फॉरेन ट्रेड को क्या कर दो, कोई भी फॉरेन बिजनेस था उसको क्या कर दिया गया था? एम्बार्गो कर दिया गया था, पाबंदी लगा दी गई थी, ठीक है। तो आप ऐसे रिलेट करके याद कर सकते हो पिक्चर से। बात कर ली इसके Antonyms की, तो आप किसी को परमिशन देते हो, आज्ञा दे देते हो कि हाँ आपको आज्ञा कि आप यहाँ आओ, बिजनेस करना है बिजनेस करो, जो करना है आप कर सकते हो, ठीक है, आप उसकी हेल्प करो, एड कर रहे हो। ओके, आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट हमारा वन वर्ड का सेशन है, ठीक है। तो आइए पता करते हैं कि आज का पहला वन वर्ड क्या है। और यही मैंने आपको होमवर्क में दिया था, आपसे पूछा था कि determine the nature of disease, उसको क्या बोलते हैं, ठीक है, तो रोग की पहचान करना, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, डायग्नोस करना। ओके, तो ये जो वर्ड है डायग्नोस, इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है, तो डायग्नोस क्या है, वर्ब है। कौन सा वर्ब है, ठीक है, वर्ब है, और वर्ब में कौन सा वर्ब है, तो ये ट्रांजिटिव वर्ब है। ओके, इसका नाउन क्या होता है, चलिए देख लेते हैं कि इसका नाउन फॉर्म क्या है। डायग्नोसिस मतलब रोग की पहचान, the process of deciding the nature of disease by examination, उस प्रोसेस को कहते हैं डायग्नोसिस, जिस प्रोसेस से आप क्या करते हो, किसी भी बीमारी को एग्जामिन करते हो, ठीक है, उसके बारे में पता लगाते हो कि इस बीमारी का नेचर क्या है, ठीक है, रोग का असली पहचान करते हो, तो उसको क्या बोलते हैं, डायग्नोसिस। तो डायग्नोसिस क्या है, नाउन है। इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है, तो ये एक नाउन है, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है डायलेक्ट। डायलेक्ट मतलब क्या होता है, बोली, ठीक है। एक पार्टिकुलर फॉर्म ऑफ लैंग्वेज होता है जो कि एक पिकुलियर और स्पेसिफिक रीजन में बोला जाता है, ठीक है। जैसा हर किसी का डायलेक्ट अलग-अलग होता है, कोई हेलो बोलता है, कोई हालो बोलता है, कोई हिज बोलता है, ठीक है। तो हर किसी का डायलेक्ट अलग-अलग होता है, ठीक है। जैसे कि आप अपने रीजन में कोई और डायलेक्ट यूज करते होगे, बोली यूज करते हो, जब 50 किलोमीटर 100 किलोमीटर आगे जाओगे तो उनका जो डायलेक्ट होता है, बोली होता है, वो अलग होता है, उसी को बोलते हैं डायलेक्ट, ठीक है। तो हर रीजन का एक अलग डायलेक्ट होता है। ओके, आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है डाइट्रीब। डाइट्रीब मतलब क्या था, आक्षेप, मतलब क्या है, एक दूसरे पे कड़े शब्दों का अटैक करना, ठीक है। Bitter and violent attack in words, ऐसे आप इसको याद करते हो। डाई मतलब क्या होता है, दो, ठीक है, और ट्राइब, अगर दो ट्राइब मिलेंगे, दो कबीले वाले मिलेंगे तो आपस में क्या करेंगे, एक दूसरे को गाली गलौज करेंगे, अच्छी अच्छी बातें बोलेंगे, ठीक है, एक दूसरे पे अटैक करेंगे, ठीक है। तो डाइट्रीब मतलब क्या होता है, आक्षेप, bitter and violent attacks in words, ठीक है। हाथापाई नहीं करेंगे, सिर्फ वर्ड से लड़ाई करेंगे। जैसे देख लो कपल का नोक झोंक, ठीक है, दो लोग हैं तो डाई ट्राइब, ट्राइब जैसे हरकतें करते हैं, ठीक है। इनकी जो बातें होती है वो क्या होती है, बीटर होती है और वायलेंट होती है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है डिक्टेटर। डिक्टेटर कौन होता है, तानाशाह, ठीक है। इस पिक्चर से तो आप समझ गए होंगे कि डिक्टेटर का मतलब क्या होता है, बताने की जरूरत भी नहीं है। A ruler with total power over a country, typically one who has obtained control by force, ठीक है। ऐसा व्यक्ति जो जोर जबरदस्ती से किसी कंट्री का पावर अपने हाथों में ले लेता है, ठीक है। इससे तो आप लोग पहचानते होंगे। और आप इसको डिक्टेटर को ये भी बोल सकते हो, ऑटोक्रेट भी बोल सकते हो, ये इसके क्या है, synonyms. ओके, आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट हमारा इडियम एंड फ्रेजेस का सेशन है, तो चलिए जानते हैं आज का पहला इडियम क्या है। आज का पहला इडियम है चाइल्ड्स प्ले, मतलब बच्चों का खेल है। और कोई भी चीज बच्चों का खेल है मतलब बहुत ही आसान काम है। Something that is very easy to do, ऐसा काम जिसको करना बहुत ही आसान है, उसको तो बच्चे भी कर सकते हैं, मतलब बच्चों का खेल है। ठीक है, ये तो बहुत ईजी था आपके लिए। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है children should be seen and not heard. ठीक है, तो आपने कहावत सुनी होगी कि जब दो बड़े बात कर रहे हो तो बीच में बच्चों को नहीं बोलना चाहिए। वही बात है कि जहां पे एडल्ट लोग का प्रेजेंस होगा वहां पे बच्चों को नहीं बोलना चाहिए। Children should not speak in the presence of adult, बच्चों को वयस्कों की उपस्थिति में नहीं बोलना चाहिए। ठीक है, ये वही है जो आप बोलते हो कि दो बड़े बात कर रहे हो तो बीच में बच्चों को नहीं बोलना चाहिए। Children should be seen and not heard. Okay, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है चिल आउट। चिल आउट मतलब शांत रहना, टू काम डाउन। ठीक है, देख पा रहे हो इस बियर को क्या कर रहा है, बियर के हाथ में क्या है, बियर है, और ये क्या कर रहा है, टीवी देखता हुआ चिल आउट कर रहा है, रिलैक्स वे में है। ठीक है, काम डाउन है, शांत है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है चिंक्स इन द आर्मर, मतलब क्या है, कमजोरी। चिंक्स क्या होता है, कोई दरार पैदा होना, ठीक है, तो आपका जो आर्मर है उसके बीच में कहीं पे एक दरार हो जाएगा, मतलब क्या वो एक कमजोरी होगी, क्योंकि अगर वहां पे अटैक किया जाए तो आपका पूरा आर्मर क्या हो जाएगा, बिखर जाएगा। A weakness that can be taken advantage of, ऐसी कमजोरी जिसका कोई क्या लाभ उठा सकता है, उसी को बोलते हैं चिंक्स इन द आर्मर। जैसे देख पा रहे होंगे ये आर्मर है और यहाँ पे कहीं पे इसमें क्रैक आ जाए तो यहाँ पे आप जब अटैक करोगे तो सारा आर्मर क्या हो जाएगा, ध्वस्त हो जाएगा। ठीक है, तो ये क्या है, कमजोर हिस्सा है उस आर्मर का, उसी को बोलते हैं chinks in the armour. Okay, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है क्लीन हैंड। अगर आपका हाथ साफ होगा, ठीक है, कोई रायता फैलाए हो, मम्मी आ रही है, सबका हाथ चेक करिए, अगर आपका हाथ पूरा साफ होगा, क्लीन होगा, मतलब क्या है, आप इनोसेंट है, मासूम है, आपने कुछ हरकत नहीं की है। जैसा देख पा रहे होंगे इसका हाथ कैसा है, क्लीन है, तो इसने रायता नहीं फैलाया है। जिसका हाथ क्या होगा, क्लीन नहीं होगा, उसने रायता फैलाया होगा, वो क्या होगा, दोषी होगा। जिसके हाथ क्या है, साफ है, वो क्या है, मासूम। ओके, नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है पेंडोरा बॉक्स, जिसको हम लोग कहते हैं भानुमति का पिटारा। ठीक है, कुछ ऐसा पिटारा होता है, जब की इंसर्ट करते हैं इस पिटारे में तो कुछ ऐसे ओपन होता है, तो ओपन होता है तो उसमें से क्या निकलता है। अगर आप हमारे क्लास के साथ रेगुलर होंगे तो आपको सारी चीजें पता होगी कि बॉक्स ओपन होने पे क्या निकलता है। अगर आप न्यू हैं तो मैं बता दूं कि उसमें से कुछ बीमारी नहीं निकलता, उसमें से बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज निकलती है। क्या? तो हंड्रेड गोल्डन रूल्स किस चीज के, तो english grammar के।
जिसका इस्तेमाल कहाँ आता है आपको एरर डिटेक्शन और सेंटेंस इंप्रूवमेंट के जो क्वेश्चन होते हैं उनको सॉल्व करने के लिए। और आपके exam में या तो vocab के क्वेश्चन आते हैं या फिर एरर डिटेक्शन के क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं, तो ये आपके exam के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। ओके, तो अभी हम बात कर रहे हैं यूजेज ऑफ एडवर्ब्स की। तो दो चार और होंगे वर्ब्स एडवर्ब्स में रूल्स, उसके बाद हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पे स्विच कर जाएंगे। ओके, तो आज का रूल क्या कह रहा है कि अर्ली का मतलब क्या होता है। अर्ली का मतलब होता है कि just after the beginning of anything, और किसी भी चीज की शुरुआत हुई हो उसके तुरंत बाद जो भी चीज होती है, शुरुआत के बाद ही जो चीज होती है उसी को बोलते हैं अर्ली। और सून का मतलब होता है कोई पॉइंट ऑफ टाइम हुआ उसके बाद, ठीक है, वो पास्ट में भी हो सकता है, पॉइंट ऑफ टाइम फ्यूचर में भी हो सकता है, लेकिन अर्ली मतलब क्या है कि जो अभी शुरू हुआ उसके तुरंत बाद वाला वक्त, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल के लिए देख लो, roses bloomed early this spring, मतलब क्या है, गुलाब बहुत ही जल्दी इस स्प्रिंग में क्या हो गया, खिल गया, कि स्प्रिंग शुरू हुआ, वसंत ऋतु शुरू हुई और गुलाब खिल गया, ठीक है। तो एकदम क्या है, जस्ट आफ्टर बिगिनिंग वाला सिचुएशन है, तो वहां पे हम लोग अर्ली का यूज करते हैं। लेकिन अगर पॉइंट ऑफ टाइम होगा उसके बाद का चीज हमें व्यक्त करना होगा तो सून होता है, ठीक है, सून यूज होता है, soon after this, soon after that. Okay, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आंसर का सेशन है। तो आज हम बात करने वाले ट्वेंटी फोर्थ जुलाई के शिफ्ट फोर्थ की, ठीक है। फर्स्ट सेकेंड थर्ड शिफ्ट की बात हम लोगों ने ऑलरेडी कर रखा है प्रीवियस क्लास में। चलिए तो शुरू करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि आपको करेक्ट ईडियम बताना है, ठीक है। इस ईडियम के जगह पे करेक्ट ईडियम क्या होगा, ऑलवेज स्पीक हिज आईज, ठीक है, उसके जगह कौन सा करेक्ट ईडियम होगा। चार ऑप्शन है, speak his mind, speak his tongue, listen his ear, read his heart, ठीक है। फटाक से आंसर करना आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ दस सेकंड इसको आंसर करने के लिए, ठीक है। तो आपको बताएं करेक्ट ईडियम है क्या, स्पीक हिज आईज होता है या क्या होता है। ओके, फटाक से आंसर करना, आपने बहुत बार यूज किया होगा तो आपको पता होगा। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही सही आंसर कर दिया होगा। तो स्पीक हिज आईज कोई ईडियम नहीं होता, जो करेक्ट ईडियम होता है वो क्या होता है, स्पीक्स हिज माइंड, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि आपको क्या बताना है, अप्रोप्रिएट मीनिंग बताना है, मतलब क्या सिनोनिम्स बताना है किसका, रिटेलिएशन का, ठीक है। चार ऑप्शन है, रिवेंज, आउटकम, पैम्पर, रियलाइजेशन।
आपका टाइम स्टार्ट होता है, आप फटाक से आंसर करना, आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ दस सेकेंड। ठीक है, ये भी बहुत ईजी है, ssc ने काफी बार पूछा और मैंने आपको प्रीवियस क्लास में बहुत बार बताया भी है, क्योंकि ये रिपीट हो रहा है। देख पा रहे हो कैसे रिपीटेड क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं ssc में। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो रिटेलिएशन मतलब क्या होता है? बदला लेना। ठीक है, ये मैंने आपको बहुत बार बताया है। इसके जो करेक्ट सिनोनिम्स हो जाएंगे क्या हो जाएंगे? रिवेंज हो जाएगा, वेंडेटा बताया था, क्विट्स, एक क्विट्स भी बताया था। ठीक है, क्विट्स भी क्या होता है? इसके सिनोनिम्स है। आउटकम मतलब क्या होता है? परिणाम, नतीजा, रिजल्ट, ठीक है, इफेक्ट, आफ्टर इफेक्ट, ये सब बहुत बार मैंने करवाया। तो देख पा रहे हो कैसे क्वेश्चन रिपीट होते जा रहे हैं। तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि आपको रिपीटिव क्वेश्चन बार बार देखने को मिलता है। ठीक है, पैम्पर मतलब क्या होता है? लाड प्यार करना। ठीक है, अब जैसे आपके पास कोई पेट होगा या जिसे आप बहुत चाहते हो तो उससे क्या करते हो? लाड प्यार करते हो, उसको क्या करते हो? पैम्पर करते हो। ठीक है, बात कर ली इसके सिनोनिम्स की तो क्या क्या हो जाएगा? कॉडल, ठीक है, कॉडल भी इसके क्या है? सिनोनिम्स है। डैंडल, ये सब क्या है? इसके सिनोनिम। बात कर ले रियलाइजेशन, रियलाइज होना मतलब एहसास होना। ठीक है, आपके अंदर की फीलिंग जागती है, तो फीलिंग भी क्या है? इसके सिनोनिम्स है। कॉग्निशन, ठीक है, आपकी चेतना जागती है, तो ये सब क्या है? इसके सिनोनिम्स है। चलिए एक लिख देता हूँ, कॉग्निशन क्या है? इसके सिनोनिम्स है। फीलिंग्स भी क्या है? इसी के सिनोनिम्स है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि आपको सिनोनिम्स बताना है किसका? इनर्वेटेड का। ठीक है, ये भी बहुत ईजी है, ssc ने काफी बार पूछा है। ठीक है, आपके पास चार ऑप्शन है, इनर्जाइज, वीकेन, एलिविएट, एलिवेट। फटाक से आंसर करना, आपका टाइम स्टार्ट होता है अब। ये भी बहुत ईजी है, ssc ने काफी बार इसे भी पूछ रखा है और मैंने प्रीवियस क्लास में ही बताया था जब मैं आपको दूसरे शिफ्ट के क्वेश्चन आंसर करवा रहा था। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा, इनर्वेटेड का मतलब क्या होता है? वीकेंड, इनर्वेटेड, ठीक है, मतलब आप कमजोर होते जा रहे हो, ये कमजोर करना, स्लैक, ये सब क्या है? इसके सिनोनिम्स है। बात कर ले इनर्जाइज मतलब सक्रिय होना, ठीक है, एक्टिवेट, ठीक है, एक्टिवेट, ये सब होता है। आपको मैंने पहले भी बताया, एक्टिवेट, एक्टिवेट, ये सब क्या है? इसके सिनोनिम्स है। जब आप एक्टिवेट हो जाते हो बहुत ही इनर्जाइज हो जाते हो, सक्रिय हो जाते हो। ठीक है, एलिविएट मतलब क्या होता है? कम करना। ये भी मैंने आपको पहले भी बता रखा है, कम करते हो, रिड्यूस कर देते हो, लोअर कर देते हो, डिक्रीज कर देते हो। एलिवेट मतलब क्या होता है? उठाना, ऊपर उठाना, एलिवेट। ठीक है, किसी भी चीज को रेज कर देते हो, एरोज कर देते हो।
ठीक है, ये भी बता रखा, ये भी बहुत इजी है। किसी भी चीज़ को क्या करना, अराउज करना, एलिवेट है तो इंक्रीज करना, रेज करना, बियर करना, ठीक, ये सब क्या है इसके सिनोनिम्स। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपसे क्या पूछा कि आपको सिनोनिम्स ही बताना है किसका, एक्सुबरेंस का। ठीक है, चार ऑप्शन है, लेजीनेस, इम्पार्शियलिटी, सिंपैथी, वाइब्रेंसी। फटाक से आंसर करना, इसके लिए भी आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ दस सेकंड, बहुत काफी है दस सेकंड, आप तो दो से तीन सेकंड में आंसर कर दिए होंगे। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया। तो एक्सुबरेंस मतलब क्या होता है, किसी भी चीज का अधिकता होना, ठीक है, उसमें विविधता आना, वाइब्रेंसी आना। इसका करेक्ट सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, वाइब्रेंसी। ठीक है, ऑपुलेंस बोल सकते हो, ऑपुलेंस भी क्या है, इसके सिनोनिम्स ही है, ऑपुलेंस। बात कर ले लेजीनेस मतलब आलस्य, ठीक है, ये तो बहुत बार बताया, स्लॉथ, लेथर्जी, आप लोग जल्दी से कमेंट करो और सारे इसके सिनोनिम्स। इम्पार्शियलिटी भी बता रखा है, मतलब क्या होता है, निष्पक्षता, जब आप पक्षपात नहीं करते हो, ठीक है, अनबायस्ड होते हो, ऑनेस्ट होते हो, न्यूट्रल होते हो, तो न्यूट्रलिटी, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है। ठीक है, एक लिख देता हूं मैं, न्यूट्रलिटी, न्यूट्रलिटी भी क्या है, इसके सिनोनिम्स है। सिंपैथी आपको पता है, बहुत बार बताया, सहानुभूति, इंपैथी, कंपेशन, पीटी, दया दिखाना, ठीक है, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है। चलिए नेक्स्ट बात, नेक्स्ट आपको क्या बताना है, वन वर्ड बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए। ठीक है, ग्रुप ऑफ वर्ड क्या है, willing to take risk and try new ideas, उसको क्या बोलते हैं। आपके पास चार ऑप्शन है, एडवेंचरस, मिथिकल, रेजोल्यूट और डेस्परेट। फटाक से आंसर करना, ये बहुत ही इजी है। आई होप आपके लिए दस सेकंड काफी ज्यादा हो जाएगा। ठीक है, दो से तीन सेकंड में आप लोग आंसर कर पाओगे। ठीक है, तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो उसको क्या बोलते हैं कि जब आप विलिंग कोई भी रिस्क लेने के लिए तैयार हो तो कोई नई आइडिया के लिए, तब क्या होता है, एडवेंचरस होते हो। ठीक है, मिथिकल जो सिर्फ माइथ में ही एग्जिस्ट करता है, एग्जिस्टिंग वाली मिथ। रिजोल्यूट मतलब हैविंग और शोइंग ग्रेट डिटर्मिनेशन, जब बहुत ही ग्रेट डिटर्मिनेशन दिखाते हो उसी को बोलते हैं resolute. Desperate, out of control and ready to do anything to change the situation. ठीक है, आप बहुत ही आउट ऑफ कंट्रोल होते हो किसी भी चीज को करने के लिए ताकि आपका सिचुएशन क्या हो, चेंज हो जाए। जैसे कि आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते हो, डेस्परेट हो गए क्योंकि आप अपने जो वातावरण है, आपका जो अभी सिचुएशन है उसको क्या करना चाहते हो, चेंज करना चाहते हो। ठीक है।
आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई हो। तो नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको Antonyms बताना है किसका, कैमोफ्लेज का, ठीक है। और आपके पास है चार ऑप्शन, ठीक है, रिवेल, मास्क, क्लॉथ, वेनिसिंग। फटाक से आंसर करना, आपके पास है सिर्फ और सिर्फ दस सेकेंड। ये बहुत बार ssc ने पूछा है, अभी तक तो आप सभी को ये सारे वर्ड याद हो गए होंगे, इसके एंटोनिम, सिनोनिम, सारी चीजें। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होता। कैमोफ्लेज मतलब क्या होता है, छलावरण करना है, ठीक है। जब आप किसी चीज को ट्रिक कर देते हो, धोखा दे देते हो, तो बात कर ली इसके Antonyms की, तो क्या होगा, रिवेल, जब आपके सामने वो चीज प्रकट हो जाए, शो हो जाए, डेमोन्स्ट्रेट हो जाए, ठीक है। डेजल पेंट, ठीक है, आप बोल सकते हो इसको ट्रिक, इसके Synonyms हो जाएंगे, या फिर आप डेजल पेंट कर देते हो, ठीक है, डेजल पेंट, ये सब क्या है, इसके Synonyms है। और क्या है, एक है स्क्रीम, ठीक है, ये भी क्या है, इसके Synonyms है। रिवेल करना मतलब प्रकट करना कोई भी चीज को, ठीक है, शो करना है, डेमोन्स्ट्रेट करना, ये क्या है, इसके Synonyms है। बात कर ले मास्क, मास्क मतलब होता है नकाब, ठीक है, कोई नकाब आप उस पर डाल देते हो, ठीक है, तो उसी को बोलते हैं मास्क। फैकेड बोल सकते हो इसके Synonyms, ठीक है, ये भी मैं आपको करवा रखा हूँ, फैकेड। क्लॉथ्स मतलब कपड़े पहनाना, ठीक है, कपड़े पहनाना, किसी को ढकना, रोब, वेल, जैसे घूंघट होता है ना, वेल क्या करता है, वो ढकता है, वो भी क्या होता है, कपड़ा होता है। वैनिशिंग मतलब गायब हो जाना, जो चीज गायब हो जाता है, लॉस्ट हो जाता है, डिसअपियर हो जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको क्या बना है, अप्रोप्रिएट मीनिंग बताना है ईडियम का। ईडियम क्या है, पास द बक, ठीक है। चार ऑप्शन है, trying to calm down, blaming another person, saying something unpleasant, providing essential service, ठीक है। फटाक से आंसर करना, दस सेकेंड है। ssc ने इसको काफी बार पूछा है, ये तो मैक्सिमम हर बार, हर साल के exam में एक दो बार तो पूछे जाते हैं शिफ्ट में। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो पास द बक का मतलब क्या होता है, ब्लेमिंग अनदर पर्सन, ठीक है। अब बक को पास करो किसी और को, मतलब ब्लेम को किसी और के ऊपर थोप रहे हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको वन वर्ड बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए, to move back and forth frequently, उसको क्या बोलते हैं, रप्चर, फॉस्टर, सटल, ग्रैपल। फटाक से आंसर करना।
ठीक है, बहुत ही इजी, बैक एंड फोर्थ को क्या बोलते हैं। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, जब आप मूव करते हो बैक और फोर्थ बहुत ही तेजी से, उसको बोलते हैं सटल। ठीक है, रप्चर भी बता रखा है, फॉस्टर भी और ग्रैपल भी मैंने आपको प्रीवियस क्लास में बता रखा है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको Antonyms बताना है किसका, कंप्लेंट का। ये भी बहुत ईजी है, चार ऑप्शन है, डेमूर, प्रेज, कार्प, चैलेंज। फटाक से आंसर करना, ठीक है, आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ दस सेकेंड। दस सेकेंड भी बहुत ज़्यादा था आपके लिए, दो से तीन सेकेंड में आप तो आंसर कर पाओगे इसको, क्योंकि कंप्लेंट तो आप लोग बहुत करते हो। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। ठीक है, कंप्लेंट मतलब क्या होता है, शिकायत करना। ठीक है, तो इसके Antonyms क्या हो जाएगा, प्रेज, जब आप प्रशंसा करते हो किसी की। ठीक है, चार्ज, ठीक है, कंप्लेन करना, चार्ज, ठीक है, ग्रेवियंस, ये सब क्या है, ग्रेवियंस, ये सब इसके Synonyms है। डेमूर मतलब क्या होता है, आपत्ति। ठीक है, जब आपको किसी चीज से आपत्ति होता है, ऑब्जेक्शन होता है, ठीक है, आप किसी भी चीज को क्या करते हो, चैलेंज करते हो, ये भी क्या है, इसके Synonyms है। ये जो है इसके ही क्या है, Synonyms है। तो आप चैलेंज करते हो, ऑब्जेक्शन डालते हो, आपको आपत्ति होती है तो आप क्या करते हो, ऑब्जेक्शन करते हो, चीज़ों को चैलेंज करते हो। ठीक है, आपके अंदर क्या होता है, डाउट भरा होता है, तभी तो आप आपत्ति जताते हो। प्रेज मतलब प्रशंसा करना, ठीक है, एडमायरेशन, कॉम्प्लीमेंट, लॉर्ड, ये सब मैं आपको पहले भी करवा रखा हूँ। कार्प मतलब होता है दोष ढूंढना, किसी में आप जब दोष निकालते हो उसी को बोलते हैं कार्प। ठीक है, इसके Synonyms क्या हो जाएंगे, कैविल और निबल, ये सब क्या है, इसके Synonyms है। निबल हो गया, नैग हो गया, किसी के अंदर क्या निकालते हो आप, दोष निकालते हो, फॉल्ट निकालते हो। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन है, ठीक है, आई होप आप सभी लोग अच्छे से आंसर कर पाओगे, क्योंकि आपको मैंने इमेज दिया है तो आप सभी को पता चल ही गया होगा कि इसका आंसर क्या होगा। A book given giving meaning of various words, उसको क्या बोलते हैं, ऐसा किताब जो मीनिंग देता है वेरियस वर्ड्स का, उसको क्या बोलते हैं। आपको फटाक कमेंट में आंसर करना है और साथ साथ आपको ये भी बताना कि आपका स्कोर कितना रहा आउट ऑफ नाइन क्वेश्चन। ठीक है, नाइन में से आपका स्कोर कितना रहा। तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें जिन्हें vocab पढ़ना है एकदम अमेजिंग तरीका से, ठीक है, यूजिंग पिक्चर टेक्निक। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, कुछ नया लाने की कोशिश करूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।